नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल market Vidyalay में स्वागत है। आज हम एक ऐसे पेनी स्टॉक के बारे में बात करेंगे जिसका मार्केट प्राइस सिर्फ 50 पैसे का है। इस कंपनी में खोने को कुछ नहीं है। अगर आप इस कंपनी में पाँच सौ रुपये, छः सौ रुपये, दो सौ रुपये ऐसे इन्वेस्ट करते हैं तो आपको आगे चल के एक अच्छा खासा मल्टीबैगर के रूप में रिटर्न भी मिल सकता है। इस कंपनी का सबसे बड़ा खासियत है कि इस कंपनी के ऊपर एक रुपये का भी कर्ज नहीं है। तो चलिए इस video को शुरू करते हैं। इस video को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, हम जिस कंपनी की बात कर रहे हैं वो कंपनी सॉफ्टवेयर से रिलेटेड कंपनी है, IT से रिलेटेड कंपनी है, जो कि फाइनेंशियल सर्विस को जो अपने सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी है प्रोवाइड करती है। जैसे कि फाइनेंस में लोन हो गया, चाहे एनबीसीसी बिजनेस प्रोवाइड हो गया, चाहे service finance to industrial enterprise and promote company engage with industrial and trading business. तो कुल मिला के ये अपने प्रोडक्ट एनबीसीसी और फाइनेंशियल कंपनियों को सर्विस प्रोवाइड करती है। हम जिस कंपनी के बारे में बात कर रहे हैं उस कंपनी का नाम है Indian Infotech and software limited. अगर हम इस कंपनी की मार्केट कैप की बात करें तो इस कंपनी का मार्केट कैप लगभग पचपन लाख, माफ़ कीजिएगा, पचपन करोड़ के ऊपर का है। इसका मौजूदा भाव लगभग पचास पैसे चल रहा है। अगर हम इस कंपनी की बावन वीक हाई लो की बात करें तो बावन वीक लो इसका पंद्रह पैसे का है और इसका बावन वीक हाई बासठ पैसे का है और इसका फेस वैल्यू एक रुपये का है। दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको इस कंपनी के बारे में सबसे पॉजिटिव फैक्टर बताया था कि इस कंपनी के ऊपर एक भी रुपए का कर्ज नहीं है, ये कंपनी ऑलमोस्ट डेब्ट फ्री है। अगर हम इस कंपनी के पिछले कुछ साल के रिजल्ट्स की बात करें तो 2018 में इसे लगभग इक्यानवे लाख का प्रॉफिट हुआ था, 2019 में इसे लगभग बयासी लाख का प्रॉफिट हुआ था, लेकिन 2020 में इस कंपनी को लगभग 5 करोड़ का प्रॉफिट हुआ था। लेकिन आगे चल के इस कंपनी को प्रॉफिट और होने की संभावना है क्योंकि जो इसका सेल्स ग्रोथ है, सेल्स ग्रोथ लगातार इस कंपनी का बढ़ रहा है। अगर हम इस कंपनी की कैश रिजर्व की बात करें तो इस कंपनी का कैश रिजर्व, इसके पास अच्छा खासा कैश रिजर्व है। 2018 में इस कंपनी के पास 146 करोड़ का कैश रिजर्व था। 2019 में इसका कैश रिजर्व बढ़ के लगभग एक करोड़ के आसपास हो चुका है और 2020 में भी इस कंपनी के पास अच्छा खासा हेल्थी 141 करोड़ का कैश रिजर्व है। लेकिन दोस्तों, अब जो मैं आपको आंकड़ा बता रहा हूँ, अब जो आपको कॉलम दिखा रहा हूँ, देखिए डेप्ट वाला बोरोइंग कॉलम देखिए, उसमें इस कंपनी के ऊपर एक रुपये का भी कर्ज नहीं है। अट्ठारह में 2018 में इस कंपनी के बाद लगभग चौवन लाख का कर्ज था, 19 में भी जीरो, 20 में भी जीरो। तो यह कंपनी ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री है। इस कंपनी को सबसे बड़ा पॉजिटिव संकेत, पॉजिटिव साइन इस कंपनी का डेप्ट ही है।
ऐसा share market में कहा जाता है कि जिस भी कंपनी के ऊपर डेप्ट नहीं रहता है वो कंपनी आगे जाके अच्छा खासा परफॉर्म करती है। अगर हम इस कंपनी की शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो प्रमोटर के पास यहाँ लगभग 19% का स्टेक है और पब्लिक के पास यहाँ पे 80% के ऊपर का स्टेक है। तो यहाँ पे थोड़ा एक चिंता का विषय यही है कि प्रमोटर के जो, जो शेयर होल्डिंग है वो बहुत ही कम है और पब्लिक के पास बहुत ही ज़्यादा है। तो कुल मिला के हम इस कंपनी की बात करें तो इस वीडियो के पहले भी मैंने आपको बताया था कि ये रिस्की कंपनी है। ऐसे कंपनी में हमको 100, 200, 500 ही निवेश करना है ताकि दिन कल के दिन ऐसी कंपनी में कुछ ऊपर नीचे हो जाए, उथल पुथल भी हो जाए तो आपको ज़्यादा आर्थिक नुकसान ना उठाना पड़े। देखिए, इस कंपनी का बिजनेस मॉडल ठीक है, ओके है। कंपनी के ऊपर कर्ज नहीं है। इसका मार्केट कैप भी लगभग 55 करोड़ के ऊपर है। अब जो इसका प्राइसिंग है 50 पैसे का, अगर कल के दिन यह कंपनी कभी चल गया, इस कंपनी का सेल्स फिगर बढ़ गया, इस कंपनी और ज़्यादा प्रॉफिट जनरेट करने लगी, तो ये कंपनी का जो ऑटोमेटिक इसका शेयर प्राइस भी बढ़ जाएगा। तो कुल मिला के बात करें तो इसे आप अपने पोर्टफोलियो में 100-200 शेयर रख सकते हैं। कल के दिन अगर ये कंपनी बढ़ा तो आपको अच्छा खासा प्रॉफिट हो सकता है।